बोलो प्रिश्ण भगवान ने की जय ओम अत पंचमो ध्याया अर्जुन वाचर अर्जुन बोले हे क्रिश्ण आप कर्मों के सन्यास की और फिर कर्मियों की प्रसंसा करते हैं इसलिए इन दोनों में से जो एक मेरे लिए भली भाति निस्चित कल्याण कारक साधन हो उसको कहि बोले कर्म सन्यास और कर्मियों ये दोनों ही परम कल्याण करने वाले हैं परंत उन दोनों में से भी कर्म सन्यास से कर्मियों साधन में सुगम होने से स्रिष्ठ है ह εδώ अर्जुन जो पुरुस न किसी से बेज करता है न किसी की आकांचा करता है वा कर्मियोंगी सदा सन्यास सी ही समझने योग्य है क्योंकि राग द्वे साधी ग्वंदो से रहित पुरुस सुख पुर्वक संसार बंधन से मुक्त हो जाता है उपर यूप्ति सन्यास और कर्म योग को मुल्ख लोग प्रिठक प्रिठक फल देने वाले कहते हैं न कि पंडिचन क्योंकि दोनों में से एक भी सम्यक प्रकार से इस्थित पुरुस दोनों के फल रूपर मात्मा को प्राप्त होता है ज्यान योगियों द्वारा जो परम धाम प्राप्त किया जाता है कर्म योगियों द्वारा भी वही प्राप्त किया जाता है इसलिए जो पुरुस ग्यान योग और कर्म योग को थल रूट में एक देखता है वही अथात देखता है परंत हे अर्दुन कर्म योग के बिना सन्यास अथवा मन इंद्री और सरीर द्वारा होने वाले संपुर्ण कर्मों में कर्तापन का त्याग प्राप्त होना कठीन है और भगवत सोरुप को मनन करने वाला करमयोगी परम परमात्मा को सिगर ही प्राप्त हो जाता है जिसका मन अपने बस में है जो जित्यंद्रिय एवं मिसुध अंता करने वाला है और संपुन प्राणियों का आत्मरुप परमात्मा ही जिसका आत्मा है ऐसा कर्म योगी कर्म करता हुआ भी लिप्त नहीं होता तद तो को जानने वाला सांखी योगी तो देखता हुआ, सुंगता हुआ, स्पर्स करता हुआ, सुंगता हुआ, भोजन करता हुआ, गमन करता हुआ, सोता हुआ, स्वास लेता हुआ, बोलता हुआ, त्यागता हुआ, ग्रहन करता हुआ, तथा आँखों को खोलता और मुलता हुआ भी सब इंद्रिया अपने अपने अर्थों में बरत रही है इस प्रकार समझ कर निसंदेह ऐसा माने कि मैं कुछ भी नहीं करता है जो पुरुष सब कर्मों को परमात्मा में अरपन करके और आसक्ति को त्याग कर कर्म करता है वह पुरुष जल से कमल के पत्ते की भाति पाक से लिप्त नहीं होता है करमयोगी ममत्व बुध्धि रही केवल इंद्रिय, मन, बुध्धि और सरीर द्वारा भी आसक्ति को त्याग कर अंता करन की सुध्धी के लिए कर्म करता है। कर्म योगी कर्मों के फल का त्याग करके भगवत प्राप्ति रूप सांती को प्राप्त होता है और सकाम पुरुष कामना की प्रेडा से फल में आसपत होकर बनता है अंता कर्ण जिसके बस में है ऐसा सांख योग का आचरण करने वाला पुरुष न करता हुआ और न करवाता हुआ ही नो द्वारों वाले सरीर की घर में सब कर्मों को मन से त्याग कर आनंद पुरुवक सचिदान अंदन घन परमात्मा के सुरूप में इसकी करता है परमेस्वर मनुस्यों के न तो करतापन की न कर्मों की और न कर्म खल के संयों की ही रसना करते हैं किन्तु सभाव ही बरत रहा है सरोप्यापी परमेस्वर भी न किसी के पाप कर्म को और न किसी के सुप कर्म को भी ग्रहन करता है किन्तु अज्ञान के द्वारा ज्ञान ढखा हुआ है उसी से सब अज्ञानी मनुसे मोहित हो रहे हैं परंतु जिनका वह अज्ञान परमात्मा के तत्व अज्ञान द्वारा नश्ट कर दिया जाता है, उनका वह अज्ञान सुरी के सदिश उस सजदान अंदन घन परमात्मा को प्रकासित कर देता है। जिनका मन तद्रुप हो रहा है जिनके बुद्धी तद्रुप हो रही है और सचिदान अंदन घन परमात्मा में हैं जिनकी निरंतर एकी भाव से श्थिति है एसे तक पराण फुरुष ज्यान के द्वारा पापहित होकर और पुन्यरावरिती को अर्थात परमवती को वे ज्यानी जन विद्या और विनय युक्त ब्रामर में तथा गौ, हाथी, कुट्यव और चांडाल में भी समदर्सी ही होते हैं जिनका मन संभा में स्थित है उनके द्वारा इस जिवी तवस्था में ही संपुन संसार जित लिया गया है क्योंकि सच्टान अंदन घन परमा में स्थित है जो पुरुष प्रियो को प्राप्थ होकर हर्शित नहीं होते हैं और अप्रियो को प्राप्थ होकर जुग्न नहीं हो वह इस्थिर बुद्धि, संसे रहित, ब्रह्मवेता, पुरुष, सचिदान अंदन घन परम ब्रह्म परमात्मा में एकी भावसे नित इस बाहर के विश्यों में असक्ति रहित अंतह करणवाला साधक, आत्मा में इस्थित जो ध्यान जनित सात्विक आनंद है उसको प्राप्थ होता है, तदंतर्व सजदानंद अंधन परब्रम परमात्मा के ध्यान रूप योग में अविन भाव से इस्थित पुरुष अक्षय आनंद का अनभव करता है, जो ये इंद्रियत अथा विश्यों के सयोग से उपन होने वाले सब भोग हैं, यद्ध पे विशाई पूरुसों को सुख पुरवक भास्ते हैं, तो भी दुख के ही है तो हैं, और आधियंत वाले अर्था तनित हैं, इसलिए है अर्जुन मर्थ हो जाता है, वही पुरुस योगी है और वही सुखी है, जो पुरुस अंतरात्मा में ही सुख वाला है, आत्मा में ही रमण करने वाला है, तथा जो आत्मा में ही ज्यान वाला है, वह सजता नंदन घन परब्रम, परमात्मा के साथ एकी भाव को प्राप्त, सांकी यो काम क्रोज से रहित जीते हुए चितवाले परब्रह्म परमात्मा का साक्षाकार किये हुए ज्यानी पुरुसों के लिए सब और से सांत परब्रह्म परमात्मा ही परिपुन है। बाहर के विशय भोगों को नचिंतन करता हुआ बाहर ही निकाल कर और नेत्रों के दृष्टी को भृकुटी के बीच में स्थित करके तथा नासिका में विचरने वाले प्राण और आपान वायू को सम करके जिसकी इंद्रिया मन और वुध्धी जिती हुई है ऐसा जो मुख् ही है मेरा भन्त मुझको सब यक्य और तपों का भोगने वाला संपुंड लोकों के इस्वरों का भी इस्वर रथा संपुंड गुत प्राणियों को सुरिद अर्थात्व स्वार्थ रहे दयालू और प्रेमी ऐसा तत्त्त से जानकर सांती को प्राप्थ होता है ओम तक्सित स्री मत भागवत गीता सुपनिष्ट स्तुत ब्रह्म विध्यायाम योग सास्त्रे स्री कृष्ण अर्जुन संवादे कर्म सन्यास योगों नाम पंचमुर्ध्याया बोलो कृष्ण भगवान की जै राधारानी की जै विष्णु भगवान की जै